सभापति जी, ये विश्व का सबसे बड़ा चुनाव अभियान और उसमें भारत की जनता ने हमें तीसरी बार देश की सेवा करने का मौका दिया है।
दोस्तों, आज लोकसभा में जब प्रधानमंत्री मोदी ने राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर हुई चर्चा का जवाब देना शुरू किया तो शुरुआत से ही निशाने पर कांग्रेस रही। प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस को परजीवी तक बता दिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक तरफ अपनी सरकार की उपलब्धियां बता रहे थे तो दूसरी तरफ कांग्रेस और उसकी पहले की सरकारों को भी घेर रहे थे। लोकसभा चुनाव को लेकर भी प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस को शोले फिल्म के डायलॉग के जरिए घेर लिया। दरअसल दोस्तों, राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर लोकसभा में हुई चर्चाओं का जवाब देते हुए मंगलवार को प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि देश ने एक सफल चुनाव अभियान को पार करते हुए विश्व को दिखा दिया कि ये दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव अभियान था। देश की जनता ने दुनिया के सबसे बड़े चुनाव अभियान में उन्हें चुना है। वे कुछ लोगों की पीड़ा समझ सकते हैं कि लगातार झूठ चलाने के बाद भी उन्हें घोर पराजय का सामना करना पड़ा है। उन्होंने कहा कि विश्व के सबसे बड़े चुनाव अभियान में देश की जनता ने उन्हें तीसरी बार देश की सेवा करने का मौका दिया। ये अपने आप में लोकतांत्रिक विश्व के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और गौरवपूर्ण घटना है। जनता ने भ्रष्टाचार के प्रति उनकी जीरो टॉलरेंस की नीति को आशीर्वाद दिया है। उनका एकमात्र लक्ष्य भारत सर्वप्रथम है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस पर जमकर तंज कसे और उन पर चुन-चुनकर वार किए। इस वीडियो में हम एक एक कर करके प्रधानमंत्री के द्वारा कसे गए तंजों और जो जो वार किए गए हैं कांग्रेस के ऊपर, rahul gandhi के ऊपर, उनको बताते हैं। दरअसल दोस्तों, राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस से कहा कि कांग्रेस के जो साथी हैं उन्होंने इस चुनाव का विश्लेषण किया ही नहीं है। क्या किया है? अब कांग्रेस पार्टी 2024 से एक परजीवी कांग्रेस पार्टी के रूप में जानी जाएगी। उन्होंने कहा कि परजीवी वह होता है जो शरीर के साथ रहता है, परजीवी उसी को खाता है जिस शरीर के साथ वह रहता है उसी को खाता है। कांग्रेस भी जिसके साथ गठबंधन करती है उसी के वोट खा जाती है और अपनी सहयोगी पार्टी की कीमत पर फलती फूलती है। उन्होंने कहा कि जहां जहां बीजेपी कांग्रेस की सीधी फाइट हुई थी, जहां कांग्रेस मेजर पार्टी थी, वहां कांग्रेस का स्ट्राइक रेट सिर्फ 26% है, लेकिन जहां वो किसी का पल्लू पकड़ के चलते थे ऐसे राज्यों में उनका स्ट्राइक रेट 50% है। कांग्रेस की 99% सीटों, सीटों में से ज्यादातर सीटें उनके सहयोगियों ने जिताई है और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि कांग्रेस परजीवी पार्टी है। उन्होंने कहा कि 16 राज्यों में कांग्रेस जहां अकेले लड़ी वहां उनका वोट शेयर गिर चुका है। गुजरात, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश तीन राज्यों में जहां कांग्रेस अपने दम पर लड़ी और वहां 64 में से सिर्फ 2 सीटें ही जीत पाई है। इसका मतलब साफ है कि इस चुनाव में कांग्रेस पूरी तरह परजीवी बन चुकी है और अपने सहयोगी दलों के कंधे पर चढ़कर सीटों का आंकड़ा बढ़ाया है। कांग्रेस ने अपने सहयोगियों के जो वोट खाए हैं, अगर वो न खाए तो लोकसभा में उनके लिए इतनी सीटें जीत पाना भी मुश्किल था। वहीं दोस्तों, प्रधानमंत्री ने इसके बाद कहा कि कांग्रेस के इतिहास में यह तीसरी सबसे बड़ी हार है।
बेहतर होता कि कांग्रेस अपनी हार स्वीकार कर लेती और जनादेश का सम्मान करती, लेकिन वे तो सिर शासन करने में व्यस्त हैं और कांग्रेस और उसका इकोसिस्टम भारत के नागरिकों के मन में यह स्थापित करने की कोशिश कर रहा है कि उन्होंने हमें हरा दिया है, बच्चे का मन बहलाने का काम चल रहा है। मोदी ने कहा कि मुझे एक किस्सा याद आता है, निन्यानवे मार्क्स लेकर घमंड में घूम रहा था कि देखो कितने ज़्यादा मार्क्स आए हैं, तो लोग भी हौसला बुलंद करते हैं, लेकिन जब टीचर ने बताया कि यह सौ में से नहीं पाँच सौ तियालीस में से आया है, अब उस बालक को कौन समझाए कि फेल होने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है। वहीं दोस्तों उन्होंने आगे कहा कि कांग्रेस की बयानबाजी ने शोले फिल्म को भी पीछे छोड़ दिया। आपको शोले फिल्म की मौसी याद है? वो कह रहे हैं कि मौसी तीसरी बार तो हारे हैं मगर मॉरल जीत है। अरे मौसी तेरह राज्यों में जीरो सीटें आई है, पर हीरो तो हीरो है ना। अरे पार्टी की लुटिया तो डुबोई, लेकिन पार्टी अभी भी सांसें ले रही है। वहीं दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी सरकार की उपलब्धियां गिनाते हुए कहा कि भारत अब विश्व मंच पर सम्मानित है। हमारी सरकार ने देश और उनके लोगों को आत्मविश्वास हासिल करने में मदद की है। एक विकसित देश का मतलब है कि हर नागरिक के पास पर्याप्त अवसर उपलब्ध हो। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि आज का नया भारत घर में घुसकर आतंकवादियों को मारता है। देश की सुरक्षा के साथ कोई समझौता नहीं किया जाता। आतंकवादियों को उनकी जगह दिखाई जाएगी। देश का एक एक नागरिक जानता है कि अपनी सुरक्षा के लिए भारत कुछ भी कर सकता। तो दोस्तों यह थे प्रधानमंत्री मोदी के आज के भाषण के हाईलाइट्स। वैसे दोस्तों कमेंट करके बताइए आपको rahul gandhi का भाषण ज्यादा अच्छा लगा या प्रधानमंत्री मोदी का। कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए। साथ ही दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही इस तरह के काम की और इंपॉर्टेंट खबरों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।